कविता का नाम दान कविताकार सुरेकांत्रिपाठी निराला जी पठन करता अमित पांडे वासंती की गोद मैं तरुण सोहता स्वस्थ मुक बाला रुण चुम्बित सस्मित कुंचित कूमल तरुणियों सद्रिश किरणे चंचल किस लयों के अधर योवन मद रताब मज जोड़ते शटपद खुलती कलियों से कलियों पर नव आशा नवल स्पंद भरभर व्यंजित सुख का जो मद गुंजन वह पुंजीकरत वन वन उप वन खेम हार पहने अमल तास हस्तार तांबर वर पलास कुंद के शेश पूजार्ध्यदान मल्य का प्रथम योवन शयान खुलते स्तबकों की लज्जा कुल नत वदना मधुमादवी अतुल निकला पहला अरविंद आज देखता अनिंद्य रहस्य साज सौरव वसना समीर बहती कानों में प्राणों को कहती गोमती शीन कटिनटी नवल नरत्य पर मधुर आवेश चपल मैं तातेह परेटनार्थ चला लोटा आपुल पर खड़ा हुआ सोचा विश्य का नियम निश्चल जो जैसा उसको वैसा फल देती यह प्रकृति स्वयम सदया सोचने को न कुछ रहा नया सौंदर्य गीत बहुवण गंध भाशा भावों के चंद बंध और भी उच्चतर जो विलास प्राकृतिक दानवे सप्रयास या अनायास आते हैं सब सब मैं है श्रेष्ठ धन्य मानव फिर देखा उस पुल के उपर बहु संख्यक बैठे हैं वानर एक ओर पत के क्रिष्ण काय कंकाल शेष नर मृत्य प्राय बैठा सशरीर दैन्य दुरबल बिक्षा की उठी दृष्टी निश्चल अतिशीन कंट है है तीवरश्वास जीता जियों जीवन से उदास धोता जो वह कौन सा शाप भोगता कठिन कौन सा पाप यह प्रश्ण सदा ही है पथपर पर सदा मौन इसका उत्तर जो बड़ी दया का उदाहरण वह पैसा एक उपाय करण मैंने जुक नीचे देखा तो जलकी आशाकी रेखा विप्रवर स्नान कर चड़ा सलिल शिव पर दूरवादल तंडुल तिल लेकर जोली आये उपर देख कर चले तत्परवानर दुज राम भक्त भक्त की आश भजते शिव को बारहों मास कर रामायड का पारायण जपते हैं श्रीमन नारायण दुख पाते जब होते अनाथ कहते कपियों से जोड हाथ मेरे पडूस के वे सज्जन करते प्रतिदिन सरिता मज्जन जोली से पुए निकाल दिये बढ़ते कपियों के हाथ दिये देखा भी नहीं उधर फिरकर जिस ओर रहा वह भिक्षु इतर चिलाया किया दूर दानव बोला मैं धन्य श्रेष्ठ मानव कविता का नाम दान कविताकार सुरेकान त्रिपाठी निराला जी पठन करता अमित पांडे